नमस्कार दोस्तो आज की स्वीडिो में आपका स्वारत है दोस्तो क्या आप भी अपने फौन में 2 वार्टसप् चलाना चाहते हैं लेकिन आपको मालूम नहीं है कि कैसे एक फौन में एक वार्टसप् के अलावा दूसरा वार्टसप् अऊपिन किया जाता है और आप जानना आच आते हैं तो यह बीडियो आपके लिए है तो चले आज किस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जांते हैं एक फॉन में 2 आच सप कैसे open करना है दोस्तों एक फॉन में Iowa अपनी करने के लिए आपको अपने फॉन में Setting को open कर लेना है सेटिंग को आपिन करने के बाद नीचे का तरफ स्कॉल करकर आना है और यहां पे नीचे में आपको एक्ट देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको एक्रुलम डेखने को मिलेगा 건 क्लोनर का तो आपको app kloner के option में klik करना है जब आप app kloner के option में klik करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत चारा एप देखने को मिलेगा जिस एप को आप दुवारा open अपने mail में कर सकते हैं तो वह एप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जैसे कि हैंपर में instagram phone पे और whatsapp को द्वारा ओपिन कर सकता हूँ तो यहाँ पर जो है ओशो हो रहा है तो यहाँ पर आपको WhatsApp को द्वारा ओपिन करना है अपने फॉन में तो यहाँ पर क्या करना है आपको WhatsApp पर क्लिक करना है जब आप WhatsApp पर क्लिक करेंगे यहाँ पर create app clone का option आ जाएगा तो यहाँ पर आपको इस option को on कर देना है जब आप इस option को on कर देंगे तो आपके फॉन में जो है दूसरा वाट्सअप open हो जाएगा अगर आपको यहाँ से यह option आपको देखने को नहीं मिल रहा है अप क्लोन का तो आपको back आ जाना है और यहाँ पर आप करने के बाद आपको अपने फॉन में चले आना है और यहाँ पर आपको दूसरा वाट्सअप देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर जब आप दूसरा वाट्सअप में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लैंग्वेज सेलेट करने का option आएगा तो यहाँ पर आपको जो लैंग अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे होंगे तो आप भी अपने पॉन में एक वार्टसेप के अलावा दूसरा वार्टसेप ओपन करना सीख गयोंगे तो दोस्ता आज की इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसे और वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन जया भारत